Once upon a time, भारत के उत्तरी भूभाग में पैदा हुआ एक आदर्श बालक, खुजली. मेरा राज्च बेटा, बड़ा होके बड़े बड़े काम करेगा. अरे, पर इसने तो अभी मेरी घोध में सुशू कर दी. मैंने सुशू नहीं की, मोधी जी नकी है. बड़ा हुआ तब मास्तर जी ने पूछा, बेटा खुजली को बिजली का गोला लाने को भेजा और वो गिली दंडा खेलते हुए पाया गया. मा ने कान पकड़ा तो खुजली कान खुजलाते हुए बोला. कान पकड़ो, उन्होंने हमको रोका, बिजली का गोला लाने से, कौन है ये मोधी जी? बूत बाधा बालों ने आजबाया. किसने बेजाए तुझे? मोधी जी ने पेजाए तुझे? मोधी जी ने पेजाए तुझे? मोधी जी. मोधी जी, मैं आपसे नहीं ड़ता. मोधी जी, मोधी जी, मोधी जी, मोधी जी, मोधी जी. आखिर में ठक हार कर, बाभू जी ने खुजली को दिल्ली भेज़ दिया, सरकारी नौकरी करने. मोधी जी, आप मुझे वो प्रेजन्टेशन देने वाले थे, उसका क्या हुआ? सर जी, हम तो काफी चाहते थे कि आपको प्रेजन्टेशन दे, लेकिन मोधी जी, हमारे कम्प्यूटर का वाइफाई ही बन कर दिये. सर जी, मोधी जी बारिश किरा दिये? मोधी जी ने, पूरे बच्चोरों की फोज हम पर छोड़ दी. मोधी जी, हमें जबरदस्ती मुवी देखने भेज दी है. मोधी जी आखिर कौन है? इस सवाल का जवाब दुनिया को मिला 2013 में. दुनिया भर के अक्यूजेशन दुनिया पर करने के बाद, बड़े बड़े बादों का ताज महल खड़ा करने के बाद, जब उन्हें पूरा करने का टाइम आया, तो खुजली बोला. मैं चाहू, तो दिल्ली को चुटकियों में सेफ बना दू. मोधी जी मुझे करने नहीं देंगे. And he blamed happily ever after. तो भहिया, moral of the story is, कि जब आपका बच्चा बच्पन में काम नहीं करता, और उसका दोश किसी दूसरे के बच्चे पर डालता है, तो उसे आज ही रोकिये. नहीं तो कल उठकर वो A. खुजली भाल बन सकता है. आगे आपकी मर्जी.